अब ही सुबह के आठ बचरे है और यह देखिए मौसम की हालत आज मुस्तरधार बारिश्या बोल सकते हूं और अभी मैं रेडी होगी हूं स्कूल जाने के लिए अब देखते हूं स्कूल कैसे पहुंचुकी गाइस वैसे तो मैं बस ही नोंगी obviously बट जहां जहां पैदल जान कि सॉक्स की लिए जाएंगी फिर किस तरह से पूरा दिन में स्कूल में रहूंगी गाइस यह देखिए सासुमा ने मेरे को आप चला लिए और बैठ यह चूले के पास बाहर का जो माहौल है वह आप आवाज से भी आप पता लगा सकती हूं कि आज कितनी बारिश है अर यह दिखें गएगा थाओप और यह देखिए गैस एनिमल्स ठन में बाहर खड़े हुए यह सारे के सारे लावारिस हैं लोगों ने घर से इन्हें बाहर निकाल दिया है और बारिश में बहुत ही बुरी हालत है इनकी और यह देखिए गाइस मेरी बस भी आ गई है और अभी टाइम आठ बच के 20 मिनट हुए है वाइस यह देखिए मेरे अभी से पाओं गीले हो गया है पानी जो है वो शूस के अंदर चला गया है वाइस यहाँ पर भी मैं बस नहीं वेट कर दीए बस का जो बस आती है इस पाओं आपके श्रीया पीजिए आपके श्रीया पीजिए आपके श्रीया जाती है वाइस यह देखिए थारे इस जोरे हो है और यह दस सेटर के फिल के पाबल जाना है यह देखिए गाइस पाओं चुकी हूं मैं स्पूल और पाओं की बहुत बुरी हालत है पूरी सॉक्स गिली होगी है पूरे शूस गिली होगे है और आज पूरा दिन बहुत मुश्किल होने वाली है आप लोगों सर्फ शाम को मिलकी में 3.30 पे देखते हैं शाम तक मौसम क अज़ा है यह देखिए गाइस वारे शुरू होगी और यह देखिए सारे टीचर्स जारे हैं घर और अज सारे के सारे पैदल ही जारे है तो अभी वापिस जारी हूँ मैं घर स्कूल से और यह बस थोड़ी जल्दी मिलकी थी आज यह उचा आज यह देखिए गाइस अभी उतरी हूँ बस से और यह देखिए हस्पेंट भी अभी उतरे हैं मैं इस तरफ वाली बस से और यह इस तरफ वाली बस से आज यह भी बस महीं गये थे तो अभी थोड़ी बारिश रुख गई है बिल्कुल हलकी हलकी और कल मौसम बता नहीं कैसा होगा आई होप अच्छा हो कि कल कब लोग महत मज़ेदार होने वाला है मैं जा रही हूं चमबा देखते हैं अगर इसी तरह की बारिश होई तब तो नहीं जाओंगी अगर मौसम सा और में तब तक लिए टेक कियर एंड बबाई